हेलो एवरीवन, तो मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरी आवाज़ जो है that is clearly audible to all you, to you all, और उसके साथ ही this screen is also visible to you all. तो इंडियन पॉलिटी का मैंने इंट्रोडक्शन ये बताया था लास्ट लेक्चर में कि मैं आपको लेक्चर सीरीज़ लेकर के आ रहा हूँ, एंड यस, इसी उस लेक्चर सीरीज़ का ये पहला वीडियो है Indian polity by M Laxmikanth का, जो कंप्लीट सीरीज़ हम लोग पढ़ने वाले हैं इंडियन पॉलिटी साथ में, उसका ये आज हम लोग पहला वीडियो आप लोगों के सामने कवर करने जा रहे हैं। ठीक है, तो अब हम लोग आपसे बात करते हैं कि मैंने आपसे कहा था कि आप बुक परचेज कर लीजिएगा Indian polity by M Laxmikanth, Amazon पे, फ्लिपकार्ट पे, या आपके पास जो भी आसपास में बुक स्टोर है। और मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आप बुक लेकर के बैठे हुए हैं, नहीं भी बैठे हैं कोई बात नहीं, आप कैजुअली सुन लीजिए, वॉशरूम में बैठे हैं वहाँ सुन लीजिए, टहल रहे हैं वहाँ टहलते टहलते सुन लीजिए, खाना खा के आराम कर रहे हैं आप वहाँ पे सुन लीजिए, ठीक है। लेकिन आप सुन लो, ये आपका उसके बाद जब आप पढ़ोगे तो बहुत आसान लगेगा आपको पढ़ने में, बहुत ईजी टू अंडरस्टैंड लगेगा। तो हिस्टोरिकल बैकग्राउंड जो है ये हमारा पहला चैप्टर है जो अभी हम लोग आज करने वाले हैं। तो हिस्टोरिकल बैकग्राउंड जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे आपके सामने स्क्रीन पे है, ये हिस्टोरिकल बैकग्राउंड में दो पार्ट है, ठीक है। अब ये दो पार्ट कौन सा है सर? तो ये एक देख रहे हैं आप लोग, ये कंपनी रूल है नंबर वन, और नंबर टू पे देख रहे हैं क्राउन रूल है, जो कि अठारह सौ सत्तावन के सिपाही विद्रोह, जो सिपाही म्यूटनी हुआ था उसके बाद जो शासन हुआ, ठीक है। दो अलग-अलग रिजीम है, तो हम उस दोनों को दो हमने क्या किया कि दो पार्ट में डिवाइड कर दिया। आज के लेक्चर में हम लोग कंपनी रूल फर्स्ट वाला पढ़ेंगे 1773 से लेकर 1858 तक, ठीक है। और नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग जो है क्राउन रूल कवर करेंगे, ठीक है। तो आइए जो है हम लोग लेक्चर की शुरुआत करें, अ, बहुत मज़ा आएगा, अ, ठीक है। और मैं आपको ये completely UPSC civil services examination के पर्सपेक्टिव से बता रहा हूँ, लेकिन ये उसके अलावा कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन जहाँ पे Indian polity is a part of the syllabus, there this, uh, video is going to be very much useful for you all, ठीक है। तो हिस्टोरिकल बैकग्राउंड आइए हम लोग शुरुआत करते हैं। सबसे पहले आप देख रहे हैं कि ब्रिटिशर्स जो है ये 1600 में एज अ ट्रेडर्स आए, 1600 में एज अ ट्रेडर्स आए, 1600 में। अब यूपीएससी ऐसे आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि East India Company first came to India in 1600, ठीक है। At the time, uh, the Delhi Sultanate was under the regime of, मतलब ऐसा इतना इजी क्वेश्चन और इतना स्टैटिक तो पूछता नहीं है अब, लेकिन स्टैटिक किसी स्टेट पीसीएस में आ सकता है, तो ध्यान रखिएगा। 1600 में किसका रिजीम था? तो ये जो यहाँ पे लिखा हुआ है वही मैंने लिखा है कि 1605 तक जो है ये अकबर थे, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा अकबर थे। उसके बाद आइए, उसके बाद हम लोग आगे शुरू करते हैं। ईस्ट इंडिया कंपनी बन के आई और उनको जो है आप देखिए ये लिखा हुआ है एक्सक्लूसिव राइट ऑफ ट्रेडिंग मिला इंडिया में, ठीक है। क्वीन एलिजाबेथ वन जो है वो चार्टर ग्रांट कर, ग्रांट करती हैं ईस्ट इंडिया कंपनी को कि भाई ये आपका एक्सक्लूसिव राइट है, सिर्फ आपको मैं दे रही हूँ ईस्ट इंडिया कंपनी को कि जाओ आप और इंडिया में आप ट्रेड करोगे, ठीक है। उसके बाद कहानी आगे घूमती है 1765, just after 1 year of battle of Buxar. Battle of Buxar कब हुआ था? 1764। ये स्टेट पीसीएस का फेवरेट क्वेश्चन है, बैटल ऑफ बक्सर, ठीक है। आइए इन 1765 क्या होता है, कंपनी जो है जो कि अब तक प्योरली ट्रेडिंग फंक्शन परफॉर्म कर रही थी, उसको क्या मिल गया, Obtained the Diwani right over revenue and civil justice of Bengal, Bihar, Odisha. Diwani rights, Diwani right का मतलब कि जो रिवेन्यू के राइट्स वगैरह थे, ठीक है। अब रिवेन्यू कलेक्शन का भी इनको राइट दे दिया गया, कहाँ कहाँ पे, बंगाल में, बिहार में और उड़ीसा में, ठीक है। और उसके बाद जो है ये लोग एक टेरिटरियल पावर की तरह अपने करियर की शुरुआत करते हैं। टेरिटरियल पावर का मतलब है कि पूरे इंडिया में ना एक पर्टिकुलर टेरिटरी में उनको रेवेन्यू राइट्स मिला। बैटल ऑफ बक्सर जब होता है उसके बाद जब कंप्लीटली समझ में आ जाता है कि ना भैया अब तो शासन चला गया ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथ में, ठीक है, तो धीरे धीरे यहाँ से ये लोग बढ़ते हैं। 1858 में आप देखिए लिखा हुआ है, in wake of sepoy mutiny British crown ने direct responsibility Lee for the governance of India. क्योंकि 1858 में, जब 1857 में जब first war of national independence होता है, ठीक है, आपने मंगल पांडे की मूवी देखी होगी, उनके बारे में सुना ज़रूर होगा, तो ये ये ब्रिटिश ब्रिटिशर्स जो हैं ये सचेत हो जाते हैं कि यार हमारा काम तो ऐसे नहीं चलने वाला है, फिर से अटैक हो गया तो गए हम लोग काम से, ठीक है। तो कम्प्लीटली क्राउन के अंदर जो है ये पावर चला आता है और ये लोग जो है यहाँ पे रूल करते हैं, और ये 1947 15 अगस्त तक चला। आइए उसके बाद आगे बढ़ते हैं। इंडिपेंडेंस से पहले जो है हमने देखा 1946 में कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की स्थापना होगी, ठीक है, और वही कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो है एक संविधान बनाएगी और 26 जनवरी 1950 को जो है वो इन्फोर्स में भी आ जाता है। हालांकि बन के तो 26 नवंबर 1949 को ही तैयार हो गया था। वो सब पढ़ेंगे हम लोग मेकिंग ऑफ the constitution में, don't worry, लिखने की कुछ ज़रूरत नहीं है, सिर्फ सुनिए, सिर्फ सुनिए, ठीक है। अब आइए उसके बाद आगे बढ़ते हैं। वेरियस फीचर जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के जो आप लोग पढ़ देखते हैं वो ब्रिटिश जो हमारा रूल है उन्हीं के रूट में से रहा। आप जैसे कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की बात करें तो मेजॉरिटी जो चीज़ें हैं वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से लिया गया है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में, ठीक है। तो अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 तो ब्रिटिशर्स ही लेकर के आए थे, ठीक। आइए इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं और यही सब सारी बातें कर रहा है, फिर बोल रहा है दो पार्ट में डिवाइड किया, कंपनी रूल, क्राउन रूल, और हम लोग आज कंपनी रूल अब पढ़ रहे हैं। तो कंपनी रूल कब से कब तक आया, 1773 से 1858। ये टाइम लाइन आपको ध्यान रखना है कि ये जो टाइम लाइन है वाई 1773, ध्यान कीजिएगा 1765 में अभी हमने आपको बताया था 1764 में बैटल ऑफ बक्सर हुआ और 1765 में इनको दीवानी राइट्स मिला था, ठीक है, मतलब रिवेन्यू कलेक्शन का राइट मिल गया था बंगाल, बिहार, उड़ीसा में, ठीक। इसके बाद होता क्या है, रेगुलेटिंग एक्ट आता है, ठीक है, 1773 में। ये बहुत ही मेजर रिफॉर्म है, मतलब जब देश आप इंडिया के ऊपर जब उन्होंने शासन करना शुरू किया तो ये एक बहुत ही क्रूशियल एक्ट जो है रेगुलेटिंग एक्ट वो लेकर के आते हैं। और इसमें क्या हुआ था कि it is the first step taken by the British government to control and regulate the affair of the East India Company in India, ठीक है। और इसने क्या किया, इसने पॉलिटिकल एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन भी जो है कंपनी का इसको रिकॉग्नाइज किया, ठीक। और it laid the foundation of central administration in India, ठीक है, वही बात है, बता दिया मैंने आपको। अब उसके बाद देखिए आप फीचर्स क्या क्या है, ये आपको इंपॉर्टेंट रखना है। अब ये सब बातें ये समझने के लिए थी, लेकिन फीचर है ये आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखना है। अब इसमें क्या याद रखना है, देखिए first point, Designated the governor of Bengal as governor general of Bengal. तो क्या यूपीएससी या स्टेट पीसीएस क्या आपसे क्वेश्चन पूछेगा, बोलेगा by which act the governor of Bengal was designated as governor general of Bengal. तो ये देखिए पहला क्वेश्चन आपका फॉर्म हो गया ना, तो आपको इसका आंसर क्या लिखना है, it was by regulating act 1773। हम लोग 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट का फीचर देख रहे हैं अभी। तो गवर्नर ऑफ बंगाल को गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बना दिया गया और एक एग्जीक्यूटिव काउंसिल बनाया गया था 4 मेंबर्स का, जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल क्या करेगी कि गवर्नर जनरल को असिस्ट करेगी, ठीक है। और ये आपका स्टेटमेंट में दे सकता है, क्वेश्चन आता है आप लोगों से कि who was the first governor general of, uh, Bengal, तो the correct answer is Lord Warren Hasting. तो चलिए आप लोग कमेंट बॉक्स में मुझे करके बताइए कि who was the first governor of Bengal, not governor general, who was the first governor of Bengal. आप कमेंट में करके बताइए, देखते हैं कि कितने लोगों को पता और कितने लोगों को नहीं पता है। आइए इसके बाद आगे बढ़ते हैं सेकंड पॉइंट। सेकंड पॉइंट में क्या कहता है, made the governor of Bombay and Madras presidency, presidency subordinate to the governor general of Bengal. अब क्या हुआ ना कि आप ये समझिए कि बंगाल को थोड़ा सा स्ट्रेंथन किया गया, उसके पावर को थोड़ा आगे बढ़ाया गया, क्योंकि बॉम्बे और मद्रास प्रेसिडेंसी को जो है सबॉर्डिनेट बना दिया गया था गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल, ठीक है, क्योंकि पहले नहीं था। पहले क्या था कि पहले तीनों के तीन प्रेसिडेंसी जो थे सब इंडिपेंडेंट हुआ करते थे, ठीक है, लेकिन अब सबॉर्डिनेट बना दिया गया बॉम्बे मद्रास को। तीसरा पॉइंट आइए देखते हैं। आपको ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार, अ, स्टेट पीसीएस वगैरह में भी पूछा जाता है कि by which act Supreme Court at Calcutta was established. तो रेगुलेटिंग एक्ट सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट का एस्टैब्लिशमेंट किया गया था, ठीक है, कैलकाटा में, फोर्ट विलियम जिसको बोलते हैं, कैलकाटा में, आप लोग घूमने जाइएगा तो देख लीजिएगा। 1774 में इसको एस्टैब्लिश किया गया, ठीक है, जिसमें एक चीफ जस्टिस है और 3 जजेस है। इतना ठीक है, बस लिखा हुआ है नॉलेज के लिए कि एक चीफ जस्टिस और 3 जजेस, इतना ज़्यादा डीपली ये स्टेट पीसीएस पूछेगा, यूपीएससी तो नहीं पूछेगा। चलिए आइए अगले पॉइंट, फोर्थ पॉइंट पे चलते हैं। फोर्थ पॉइंट हमारा क्या है, it prohibited the servant of the company from engaging in any private और एक्सेप्टिंग प्रेजेंट और ब्राइब फ्रॉम the natives. क्या था कि अब इसी रेगुलेटिंग एक्ट के थ्रू जो है सर्वेंट जो भी कंपनी के थे वो लोग पहले क्या था ना, उन लोग को प्राइवेट ट्रेड वो लोग करने लगे थे। आप लोग एक चीज़ पढ़े होंगे मॉडर्न हिस्ट्री में, नहीं पढ़े होंगे तो बताते हैं, उसको बोलते थे दस्तक। दस्तक क्या था भाई, फारूक सियार ने 1717 में ये दस्तक जो है प्रोवाइड किया था, मतलब एक तरह का ये ट्रेडिंग पास था। तो ये लोग इस, ये लोग क्या करने लगे थे ना, जो ऑफिशियल्स वगैरह थे प्राइवेटली भी ये लोग ट्रेड करने लगे थे, पास मिल गया था, खर्चा लगता नहीं था तो ट्रेड करते थे, कोई टैक्स देने की ज़रूरत नहीं होती थी। तो क्या हुआ ना कि ये रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा, क्योंकि रेगुलेट करना है अभी, वो लोग रेगुलेट कर रहे थे कंपनी को, तो इसी रेगुलेटिंग एक्ट के थ्रू प्रोहिबिट कर दिया कि अब कंपनी के जो सर्वेंट्स वगैरह हैं वो प्राइवेट ट्रेड नहीं करेंगे, ब्राइब्स वगैरह नहीं लेंगे, कोई प्रेजेंट नहीं लेंगे, जो वहाँ के अस्थायी स्थानीय राजा महाराजा या सेठ लोग जो भी होते थे। पॉइंट नंबर 5 आइए देखिए क्या कहता है, एक्सटेंड कर दिया control of British government over the company by requiring the court of directors to report on its revenue, civil and military affair. कह रहा है कि थोड़ा सा ब्रिटिश गवर्नमेंट का कंट्रोल एक्सटेंड किया था, ठीक है, क्योंकि अब जो है कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स जो थे, ठीक है, जो कंपनी का गवर्नर, गवर्निंग बॉडी था वो रिपोर्ट करता था गवर्नमेंट को ऑन इट्स रेवेन्यू, सिविल और मिलिट्री अफेयर्स। आइए नेक्स्ट आइए देखते हैं। ये हमने देख लिया रेगुलेटिंग एक्ट सेवन, ए, 1773 का। देखो समझ में आ गया होगा, हम लोग उम्मीद करते हैं कि मज़ा भी आया होगा आपको। अब 5 पॉइंट क्या है एक बार फिर से बताते हैं। रेगुलेटिंग एक्ट 1773 क्या क्या फीचर्स थे। पहला हमने देखा कि गवर्नर ऑफ बंगाल को गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बना दिया, ठीक है। और पहला governor of general of Bengal कौन था? लॉर्ड वारन हेस्टिंग बनाए। और उनके, उनको 4 अलग से मेंबर भी दिया गया एग्जीक्यूटिव काउंसिल को, जो कि असिस्ट करेगा, ठीक है। आइए उसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। दूसरा पॉइंट में हमने देखा कि बॉम्बे मद्रास जो कि पहले इंडिपेंडेंट हुआ करता था प्रेसिडेंसी, अब इंडिपेंडेंट नहीं रहा, इसको सबऑर्डिनेट बना दिया गया गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल का। तीसरा पॉइंट में हमने देखा सुप्रीम कोर्ट स्टैब्लिश किया गया कलकत्ता में। चौथा पॉइंट हमने देखा कि अब servant of company private trade नहीं करेंगे। पांचवा हमने देखा कि ज़्यादा पावर दे दिया गया था। तो इसमें चीज़ें हमको उम्मीद है कि अब आपको याद हो गया होगा। अमेंडिंग एक्ट आइए 1781 का देखते हैं। अमेंडमेंट किया गया इसी रेगुलेटिंग एक्ट में, ठीक है। और कुछ जो डिफेक्ट्स थे उनको हटाने के लिए। और अब देखिए इसमें अमेंडमेंट किया क्या गया, इसमें आइए आपको 5 पॉइंट लक्ष्मीकांत में दिया गया है, ठीक है। सबसे पहले पहला पॉइंट देखिए क्या है। ये गवर्नर जनरल ऑफ जो जन-, जनरल थे बंगाल के, उनको एग्जेम्प्ट कर दिया गया और काउंसिल को भी जुरिस्डिक्शन ऑफ सुप्रीम कोर्ट से, चाहे वो कोई एक्ट ऑफिशियल कैपेसिटी में किया गया हो, ठीक है। और यहाँ तक कि अगर कोई कंपनी का ऑफिशियल एक्शंस भी अगर कोई सर्वेंट ले रहा है उसमें भी उनको एग्जम्पशन दे दिया गया कि मतलब अगर वो कुछ ऐसा गलत काम करते हैं, ठीक है, तो सुप्रीम कोर्ट में उनकी सुनवाई नहीं होगी। आइए दूसरा पॉइंट क्या देखते हैं, एक्सक्लूड कर दिया गया रिवेन्यू मैटर्स को और matters arising in the collection of revenue from jurisdiction of Supreme Court, ठीक है। तो रिवेन्यू मैटर्स वगैरह को भी इस जुरिस्डिक्शन से बाहर कर दिया गया सुप्रीम कोर्ट से, ठीक। तीसरा पॉइंट आइए देखिए क्या बोलता है। तीसरा पॉइंट आपसे कह रहा है कि इसने सुप्रीम कोर्ट को प्रोवाइड किया to have jurisdiction over all the inhabitants of Calcutta. Calcutta में अब जो भी लोग रह रहे हैं, चाहे ब्रिटिशर्स हों चाहे इंडियन नेटिव्स हों, सबके ऊपर जो सुप्रीम कोर्ट का जुरिस्डिक्शन बढ़ा दिया गया, ठीक है। अब जो है यहाँ पे क्या था कि अब जो नेटिव्स वगैरह थे, अब जैसे कि यहाँ पे हिंदूज भी थे, मुस्लिम्स भी थे, तो अब उन लोगों को कैसे, अ, अ, ये किया जाएगा, रेगुलेट किया जाएगा, उनकी चीज़ें कैसे नॉर्मली चलेंगी। तो क्या था कि यहाँ पे कोर्ट वगैरह क्या करती थी कि पर्सनल लॉ वगैरह यूज़ करती थी डिफेंडेंट्स का। जैसे कोई हिंदू है तो उसके लिए हिंदू लॉ का इस्तेमाल किया गया, कोई मुस्लिम्स है तो उसके लिए मोहम्मडन लॉ का इस्तेमाल किया गया। चौथा पॉइंट देखिए क्या कहता है, इसने क्या किया, it let the, uh, down the appeal from the provincial court would be taken to the governor general council and not to the Supreme Court. कह रहा है कि अब कोई प्रोविंशियल कोर्ट्स वगैरह जो होते थे, अगर वहाँ से अगर कोई अपील ले जाना है तो वो सुप्रीम कोर्ट नहीं ले जाएँगे, बल्कि गवर्नर जनरल इन काउंसिल के पास ले जाएँगे। और लास्ट और पांचवा आखिरी पॉइंट अमेंडमेंट में क्या किया गया था, इसने गवर्नर जनरल इन काउंसिल को एम्पावर कर दिया to frame regulation for provincial court and councils, ठीक है। ये पाँच पॉइंट है। रेगुलेटिंग एक्ट ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हाँ इसमें थोड़ा सा देख लीजिए कि पावर को थोड़ा सा बस इन्हेंस किया गया है, थोड़ा सा ज़्यादा ब्रिटिश कंट्रोल दिया गया, थोड़ा सा गवर्नर जनरल वगैरह को एग्जम्पशन दिया गया, ये सब सारी चीज़ें एक्ट में आपको ये लाइटली ध्यान रखना है, ठीक है। अब आइए, this is important, this is important, UPSC ने इससे पहले क्वेश्चन भी पूछा है, ठीक है, प्रीलिम्स में इससे क्वेश्चन आ चुका है, मैं बताऊंगा आपको, ठीक है। वैसे लास्ट में तो हम क्वेश्चन खुद डिस्कस करेंगे जब हिस्टोरिकल बैकग्राउंड खत्म हो जाएगा। तो आइए देखते हैं क्या पिट्स इंडिया एक्ट में, this is important, okay.
This is important for your examination, कोई भी एग्जाम हो, स्पेशली यूपीएससी का वी आर फोकसिंग। आइए देखते हैं पिट्स इंडिया एक्ट क्या है, इसके फीचर्स क्या क्या थे। इसने सबसे पहले क्या किया कि कमर्शियल और पॉलिटिकल फंक्शन जो था ना, दोनों को बाइफर्केट किया। बोला कि भाई ये कब ईस्ट इंडिया कंपनी है और आप जो है एक ही कंपनी कमर्शियल फंक्शन भी कर रही है, पॉलिटिकल फंक्शन भी परफॉर्म कर रही है, तो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स हो जा रहा था, ठीक है। तो इसने क्या किया ना, एक कोर्ट ऑफ डायरेक्टर बनाया और एक बनाया बोर्ड ऑफ कंट्रोल। तो जो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स है, तो डायरेक्टर किस चीज़ में होता है, कंपनी में होता है। तो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर क्यों बनाया गया, कमर्शियल अफेयर्स को मैनेज करने के लिए, ठीक है। और बोर्ड ऑफ कंट्रोल क्यों बनाया गया, to manage the political affairs. तो ध्यान रखिएगा, यही क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। तो ध्यान रखना है आपको ये किस एक्ट के द्वारा बनाया गया था, ये था पिट्स इंडिया एक्ट 1784 के द्वारा कि एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन परफॉर्म करना है, पॉलिटिकल फंक्शन परफॉर्म करना है तो बोर्ड ऑफ कंट्रोल करेगी, और कमर्शियल फंक्शन करना है तो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर करेगी, ठीक है। आइए थर्ड पॉइंट हम देखते हैं। थर्ड पॉइंट क्या था, it empower the board of control to supervise and direct all operation of civil and military government और revenue of the British possession in India. कह रहा है कि इसने Brit board of control, board of control कौन, जो आपका पॉलिटिकल फंक्शन परफॉर्म कर रहा है, ठीक है, कि उसको एम्पावर कर दिया कि आप सुपरवाइज कर सकते हैं, डायरेक्ट कर सकते हैं जो भी सिविल और मिलिट्री गवर्नमेंट वगैरह का ऑपरेशन यहाँ पे चल रहा है, या कोई रिवेन्यू वगैरह है ब्रिटिश पोजीशन, पोजीशन का, उन सब चीज़ों में सुपरवाइज आप कर सकते हैं। बोर्ड ऑफ कंट्रोल को ये पावर दिया गया, ठीक है, ध्यान रखिएगा। आइए उसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं कि ये एक्ट जो है कह रहा है दो चीज़ों के लिए इंपॉर्टेंट था। पहला, पहला क्यों इंपॉर्टेंट है ये, पहला कह रहा है कि कंपनी जो है का टेरिटरी जो है इंडिया में, वो पहली बार उसको ब्रिटिश पोजीशन बोल दिया गया। और दूसरा क्यों इंपॉर्टेंट है ये, क्योंकि इनको ब्रिटिश गवर्नमेंट को सुप्रीम कंट्रोल दे दिया गया था कंपनी के अफेयर्स में, मतलब कंपनी का दखल अंदाजी शुरू हो गया था। चूँकि जो कंपनी के जो ऑफिसर्स वगैरह थे ये लोग बहुत ज़्यादा करप्शन वगैरह करने लग गए थे, ठीक है, और कंपनी सही से रेगुलेट नहीं कर, चल नहीं रही थी, इसलिए थोड़ा सा एक्सट्रीम कंट्रोल जो है गवर्नमेंट ने अपना कंपनी के ऊपर बनाया। हम लोगों को याद रखना है कि हमने देखा था ना कि कैसे 1605 के वक्त में क्वीन एलिजाबेथ जो है <clears throat> जब 1600 में कंपनी को यहाँ पे भेजती है तो उस वक्त एक्सक्लूसिव राइट दिया था, लेकिन यहाँ पे आप देख रहे हैं कि एक्स्ट्रा कंट्रोल भी अपना ये लोग इसके ऊपर स्थापित कर रहे हैं। आइए नेक्स्ट एक्ट, एक्ट ऑफ 1786। 1786 में भाई आदमी आता है लॉर्ड कॉर्नवालिस, उनको गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बना दिया गया। बहुत ही क्रूशियल फिगर है, ठीक है। लॉर्ड कॉर्नवालिस बहुत सारे रिफॉर्म्स ये लेकर के आएंगे, जुडिशियल रिफॉर्म, पुलिस रिफॉर्म्स वगैरह लाते हैं, ये हम आगे खैर पढ़ेंगे अभी, ठीक है। जब पुलिस रिफॉर्म्स वगैरह पढ़ेंगे, जुडिशियल रिफॉर्म पढ़ेंगे तो देखेंगे कि ये किस तरह से चीज़ों को बहुत अच्छा मैनेज करते हैं। लॉर्ड कॉर्नवालिस जो इनको गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बनाया गया, दो डिमांड इन्होंने किया, ठीक है। बोला कि हम दो डिमांड रख रहे हैं, तभी उसी के बाद हम पोस्ट को एक्सेप्ट करेंगे आपके गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल। बोलता है पहला क्या है कि हमको भाई पावर दे दो to override the decision of his council in special cases, कि अगर जो मेरे काउंसिल हैं, जो चार बंदे हैं जो असिस्ट कर रहे हैं, अगर मुझे उनको ओवरराइड भी करना पड़े उनके डिसीजन को तो मैं कर सकता हूँ। बोला ठीक है कर लो। दूसरा, कमांडर इन चीफ बना दो, ठीक है बन जाओ। तो इस हिसाब से इनेक्ट कर दिया गया, ठीक है, दोनों प्रोविजन दे भी दिया गया। अब आइए चार्टर एक्ट आता है, यहाँ से चार्टर एक्ट का शुरुआत होता है। हम लोग अभी देखेंगे कि किस तरह से चार्टर एक्ट जो है, ये अभी हमने क्या देखा कि रेगुलेटिंग एक्ट 1773 में आया, फिर चार्टर एक्ट का देखो शुरुआत हो गया 1793 में चार्टर एक्ट आया, अगला 20 साल के बाद फिर आएगा 1813 में, फिर 20 साल के बाद 1833 में, फिर 20 साल के बाद 1853 में आएगा, ठीक। और उसके बाद 1858 में सीधा फिर क्राउन रूल आ जाता है। तो क्राउन रूल हम लोग नेक्स्ट सेशन से पढ़ेंगे, आज हम लोग अभी चार्टर एक्ट अभी बाकी सारे देखने वाले हैं, ठीक है। <clears throat> तो देखिए चार्टर एक्ट में क्या होता है कि यहाँ पे तो हुआ ही, पहला पॉइंट हमने देखा कि extended the overriding power given to Lord Cornwallis over his council to all future governor generals and governor of presidencies. मतलब कि ये जो ओवरराइडिंग पावर था लॉर्ड कॉर्नवालिस को ही नहीं, अब बाकी फ्यूचर के भी जो भी गवर्नर जनरल्स आएंगे सबको ही ये पावर एक्सटेंड कर दिया गया, ठीक है। दूसरा पॉइंट, गवर्नर जनरल को ये ज़्यादा पावर कंट्रोल दे दिया गया over government of subordinate presidency of Bombay and Madras. तो भाई बॉम्बे मद्रास तो पता ही है सबॉर्डिनेट बन के रह गया था, उसके ऊपर भी ज़्यादा पावर दे दिया गया। तीसरा कह रहा है कि extended the trade monopoly of company India for another twenty years. अभी हम लोग बताए ना, हम बताए तो कि 20 साल के लिए एक्सटेंड कर दिया गया था मोनोपोली, ट्रेड मोनोपोली, ठीक है। तभी चार्टर एक्ट आएगा 1830 में, आप लोग देखिएगा, ठीक। फोर्थ पॉइंट क्या है, कमांडर इन चीफ बना दिया गया था और बोला गया कि commander in chief was not to be a member of governor general council unless he was so appointed. जब तक उसको अपॉइंट नहीं किया जाए, गवर्नर जनरल ऑफ काउंसिल जो, जो कमांडर इन चीफ बनेगा, <clears throat> जरूरत नहीं है कि वो मेंबर हो गवर्नर जनरल काउंसिल का, ठीक है। आइए उसके बाद पांचवा पॉइंट क्या देखते हैं। पांचवा पॉइंट में कह रहा है कि अब जो भी मेंबर्स होंगे बोर्ड ऑफ कंट्रोल के, जो भी मेंबर्स होंगे या फिर जो भी स्टाफ होंगे, उन लोगों को पेमेंट कहाँ से किया जाएगा, सैलरी कहाँ से दिया जाएगा, इंडियन रेवेन्यू, ठीक है भाई, चूसो इंडियन रेवेन्यू चूसो तुम लोग, ठीक है। ये तो ये है हमारा एट सेवेंटी नाइन्टी थ्री का चार्टर एक्ट। फिर आइए चार्टर एक्ट 1813 में आता है। इसमें आपने क्या देखा, चार हमने यहाँ पे क्या पॉइंट डिस्कस करने हैं, कितने पॉइंट्स हैं, फाइव पॉइंट टोटल डिस्कस करने हैं चार्टर एक्ट 1813 में। सबसे पहले ये पॉइंट है कि इसने ये क्वेश्चन यूपीएससी पीवाईक्यू में पूछ चुका है, मुझे याद आ गया, यही पूछा था किस एक्ट के द्वारा जो है ये ट्रेड मोनोपोली ऑफ कंपनी को खत्म किया गया था, ठीक है, except trade in tea and trade with China, इस दोनों के ट्रेड के मोनोपोली को छोड़ दिया गया था। बाकी इसने ये चार्टर एक्ट जो एटीन थर्टी इन थर्टीन का आया, इसने ट्रेड मोनोपोली कंपनी का खत्म कर दिया इंडिया में, ठीक है। और इंडियन मतलब जो ट्रेड जो है दे दिया गया था ब्रिटिश मर्चेंट्स को, ठीक। लेकिन मोनोपोली जो है ना दो चीज़ों में छोड़ दी गई थी, वही हमने आपको बताया कि एक ट्रेड इन टी में, दूसरा ट्रेड विथ चाइना में, वो अभी भी चल रहा था, वो भी देखेंगे आगे कब खत्म होता है, ठीक है, अभी नेक्स्ट में ही हो जाएगा। आइए देखते हैं पॉइंट टू देखिए क्या है। पॉइंट टू कहता है कि, अ, इसने Asserted the sovereignty of British crown over the company territory. फिर से भाई जब भी जो भी अगला अगला एक्ट आ रहा है ना, ब्रिटिश गवर्नमेंट अपना पावर बढ़ाता जाएगा, तो सॉवरेनिटी जो है उसने असर्ट किया ब्रिटिश क्राउन ने कंपनी टेरिटरीज में, मतलब जो भी कंपनी का टेरिटरी इंडिया के अंदर था उसके ऊपर, ठीक है। तीसरा पॉइंट क्या कहता है कि क्रिश्चियन, क्रिश्चियन मिशनरीज को भी बोला कि ठीक है आओ तुम भी इनलाइटन करो, थोड़ा सा जो है तुम भी क्रिश्चियनिटी को फैलाओ। चौथा पॉइंट क्या है, कहता है कि वेस्टर्न एजुकेशन वगैरह का भी स्प्रेड इन लोगों ने किया, ठीक। पांचवा पॉइंट क्या कहता है कि यहाँ पे लोकल गवर्नमेंट जो है वो उनको ऑथराइज कर दिया कि आप जो है टैक्स वगैरह इम्पोज कर सकते हैं लोगों पे, और यहाँ तक कि लोगों को पनिश भी कर सकते हैं अगर वो टैक्स को पे ना करें तो। तो ध्यान रखिएगा, अगर ये मेंस के लिए, मेंस के लिए भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप लोग ऐड ऑन कर सकते हैं कि ये सेवेंटी नाइन, ये सॉरी 1813 का जो एक्ट आया था, इसी एक्ट के थ्रू जो है यहाँ से शुरुआत होती है कि किस तरह से लोकल गवर्नमेंट को भी ऑथोराइज किया गया था कि इम्पोज करना टैक्स ऑन पर्सनस। ये कहाँ पे मेंस में आप डाल सकते हैं, जो आपका पंचायती राज वगैरह इंस्टीट्यूशन के बारे में लिखना आएगा, हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव आप जब उसका लिखिएगा तो वहाँ पे आप डाल सकते हैं फॉर्डर में कि ये 1813 के थ्रू जो है यहाँ से लोकल गवर्नमेंट को भी जो है ऑथराइज कर दिया गया था कि वो इम्पोज कर सकते हैं टैक्स। तो मतलब लोकल सेल्फ गवर्नमेंट जो है ये बात तब से भी चली आ रही है, ऐसा नहीं है कि आज़ादी के बाद ही हुआ और सिर्फ गांधी जी ने ही उसको बोला था, उससे पहले सभी बातें चल रही थी। आइए नेक्स्ट एक्ट देखते हैं हम लोग। चार्टर एक्ट आ गया एटीन थर्टी, 1833। हमने अभी रेगुलेटिंग एक्ट देख लिया, चार्टर एक्ट 1793 देखा, 1813 देख लिया, अब 1833 देखेंगे। इससे 2023 में इस बार यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा है, इस साल 2023 यूपीएससी का क्वेश्चन है। अब कौन सा क्वेश्चन है वो भी बताएँगे। और फर्स्ट लाइन ही उठा के यूपीएससी ने इस बार क्वेश्चन में डाल दिया। देख रहे हो लक्ष्मीकांत से डिट्टो क्वेश्चन आता है, इसीलिए कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, एक एक वर्ड एकदम रट जाने का है M Laxmikanth से। यही पूछा गया था कि by which act the governor general of Bengal was made as the governor general of India, ठीक है। और, uh, तो इसका आंसर था चार्टर एक्ट 1833, इसका करेक्ट आंसर था, ठीक है। यही क्वेश्चन आया था। और उसके बाद पहली बार हुआ क्या कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है उनको अथॉरिटी दे दी गई over the entire territory India, territorial area possessed by the British in India, ठीक। और लॉर्ड विलियम बेंटिक जो है इनको पहला governor of India, general of India बनाया गया था। हमने देखा पहला गवर्नर कौन था, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएँ, नहीं बताए तो रॉबर्ट क्लाइव आंसर है। गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल कौन था, ठीक है, तो वो था हमारे वॉरेन हेस्टिंग थे 1773 में हमने देखा। और ये 1833 के द्वारा जो है जब गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बनाया गया तो लॉर्ड विलियम बेंटिंक को बना दिया गया था, ठीक है। इन्हीं के वक्त में सती वगैरह भी, प्रोहिबिशन एक्ट वगैरह भी आया था, आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए वो तो खैर हिस्ट्री का पार्ट है, अगर पॉलिटी हमारा ये, अ, कंप्लीट हो जाता है तो फिर हम जो है हिस्ट्री भी, मॉडर्न हिस्ट्री भी पढ़ा सकते हैं अगर आप लोगों का डिमांड रहा तो। आइए पा-, अ, दूसरा फीचर देखते हैं चार्टर एक्ट 1833 का क्या है कि इसने क्या किया, गवर्नर ऑफ बॉम्बे और मद्रास को डिप्राइव कर दिया ऑफ their legislative powers, मतलब जो उनके लेजिस्लेटिव पावर थे उनसे डिप्राइव कर दिया गया, और गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया जो है उसको एक्सक्लूसिव लेजिस्लेटिव पावर दे दिया गया एंटायर ब्रिटिश इंडिया का। मतलब जो पहले जो भी लेजिस्लेटिव पावर थे गवर्नर ऑफ, अ, बॉम्बे और मद्रास को, अब वो पावर खत्म। और एक्सक्लूसिवली मतलब सिर्फ आपको, एक्सक्लूसिव का मतलब सिर्फ और सिर्फ उसी को और किसी को नहीं। तो एक्सक्लूसिव लेजिस्लेटिव पावर किसको दिया गया? गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया को दे दिया गया, बेंटिक को दे दिया गया था, ठीक है। और अब जो है क्या था कि इससे पहले जो भी, अ, एक्ट्स वगैरह बनाए जाते थे उसको हम रेगुलेशंस बोलते थे, लेकिन अब 1833 के एक्ट के बाद क्या हुआ कि अब जो भी एक्ट बनाया गया उस सबको एक्ट बोलेंगे। तो 1833 से पहले अगर कोई भी एक्ट बनाया गया तो उसको हम लोग क्या बोल रहे थे? रेगुलेशन। लेकिन अब 1833 के बाद कोई भी बनाया जा रहा है एक्ट तो अब उसको क्या बोला जा रहा है? एक्ट बोला जा रहा है, ठीक है। आइए नेक्स्ट पॉइंट की ओर देखते हैं। पॉइंट नंबर 3 ये कह रहा है कि ईस्ट इंडिया कंपनी का, हाँ ये भी यूपीएससी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, ये भी यूपीएससी का, ठीक है, कि by which act East India Company ended the activities of East India Company as a commercial body. मतलब कॉमर्शियल बॉडी हुआ करती थी, कंप्लीटली कॉमर्शियल बॉडी थी, अब उसको खत्म कर दिया गया, ठीक है। और अब ये प्योरली एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी बना दिया गया था ईस्ट इंडिया कंपनी को। बाय which act बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, 1833 आपसे स्टेट पीसीएस में भी पूछ सकता है, ठीक है। तो by which act the, uh, it the activities of East India Company was ended as a commercial body, तो the right answer is 1833 का चार्टर एक्ट, ठीक है। और इसको प्योरली एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी बना दिया गया, ठीक। उसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं और, अ, जो कंपनी का टेरिटरी वगैरह था वो अब जो मैजेस्टी था, जो क्वीन थी, उनके हाथ में चला गया था सब कुछ। और जो भी उनके ईयर्स वगैरह थे, लीगल ईयर्स, ईयर्स का मतलब क्या होता है? ईयर्स का मतलब होता है जो कि उन, जैसे कि कोई राजा है उसका बेटा, उसका लीगल ईयर है, जो कि लीगल तौर पे जो उसका हक होता है मालिकाना, ठीक है। सक्सेसर जो भी होंगे बाकी वो लोग ही रूल कर रहे थे। चार्टर एक्ट थर्टी, 1833 जो है, इसने कोशिश किया था कि ओपन कंपटीशन किया जाए सिविल सर्वेंट्स वगैरह का, ठीक है, कि इंडियंस को भी जो है यहाँ पे थोड़ा सा मौका दिया जाएगा, लेकिन हालाँकि इसको बाद में, अ, नेग्लेक्ट कर दिया गया था, हुआ नहीं था ऐसा कुछ। यहाँ से एक कोशिश की गई थी लेकिन हुआ नहीं था। अभी देखेंगे 1853 के एक्ट में प्रॉपर आएगा इलेक्शन, अ, मुझे लगता है कि अभी वहाँ पे देखिए कैसे इंडियंस को भी, अ, प्रमोट किया जाएगा 1853 के एक्ट में। तो 1833 में अटेम्प्ट किया गया लेकिन वो फेल हो गया था क्योंकि बहुत अपोज कर दिया गया था कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स ने कि नहीं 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 इंडियंस को हम लोग नहीं रखेंगे भाई, गड़बड़ कर देगा ये लोग, फिर वो गलती नहीं करनी है, ठीक है। तो ये ऐसा था 1833 के एक्ट में। फिर चार्टर एक्ट 1853 का हम लोग अब देख रहे हैं। चार्टर एक्ट 1853 का ये, इसमें क्या होता है, ये हमारा आज का लास्ट एक्ट है, ठीक है, क्योंकि इसके बाद 1857 में सिपाही विद्रोह होगा, सिपाही म्यूटनी होगा, और 1858 में, अ, क्राउन रूल आ जाएगा, तो हम लोग क्राउन रूल से नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे, ठीक है। चार्टर एक्ट 1853 में, और लास्ट में जाइएगा मत, एक बार ऊपर से गो थ्रू करा देंगे कि क्या क्या हमने पढ़ा, ठीक है। और दो तीन क्वेश्चन हम आपसे पूछ लेंगे इसी में से, ताकि देखते हैं आप लोग कितना कॉन्शियस थे क्लास में, आप उसको कमेंट करके हमको बताइएगा, ठीक है। चार्टर एक्ट 1853, तो ये चार्टर एक्ट का लास्ट सीरीज है, हमने अभी बताया था आपको, ठीक।
और इसमें हुआ क्या क्या, इसके फीचर्स हम लोग को जानने हैं। यहाँ पे हमारे चार फीचर्स दिए गए हैं, आइए हम उन फीचर्स को ध्यान से जानते हैं। सबसे पहला फीचर, इसने सेपरेट कर दिया पहली बार। पहली बार क्या सेपरेट किया? लेजिस्लेटिव और executive function of governor general council. मतलब ये कह रहा है कि जो आप लेजिस्लेटिव फंक्शन परफॉर्म करते हैं गवर्नर जनरल काउंसिल, वो अलग हो गया, और एग्जीक्यूटिव जो भी फंक्शन आप लोग परफॉर्म करते थे वो अलग हो गया। लेजिस्लेटिव फंक्शन क्या होता है? लेजिस्लेटिव फंक्शन जैसे कि अब law making function, that is legislative function बोलते हैं, लॉ बनाना। और एग्जीक्यूटिव का काम क्या होता है? टू इंप्लीमेंट the law, तो इंप्लीमेंटेशन का काम। तो ये दोनों को सेपरेट किया गया, समझ रहे हैं आप? तो जिन लोगों को दिक्कत है, I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। Legislative to make the law, executive to implement the law. तो ये इंप्लीमेंटिंग फंक्शन और लॉ मेकिंग फंक्शन को अलग कर दिया गया, ठीक है। और इसने क्या किया, छह नए मेंबर डाले called legislative councillors to the council, ठीक है। छह नए मेंबर का एडिशन किया गया, जिनको हम क्या बोल रहे हैं, लेजिस्लेटिव काउंसिलर्स। पहले क्या था, नॉर्मली एग्जीक्यूटिव काउंसिल में आप देख रहे थे चार मेंबर था, लेकिन यहाँ पे हम अब क्या देख रहे हैं, छह नए मेंबर का एडिशन किया गया called legislative councillors to the council, ठीक। इन अदर वर्ड कह रहा है कि establish a separate governor general legislative council which came to be known as Indian legislative council. जी हाँ, तो ये आपको पॉइंट, इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखना है कि ये इंडियन लेजिस्लेटिव काउंसिल की स्थापना जो की गई थी, ये कौन से एक्ट से की गई, 1853 के चार्टर एक्ट से, ठीक है। तो आपको क्या कह रहा है, establish a separate governor general legislative council which came to be known as Indian central legislative council. मतलब वो सेंट्रल में था, ओवरऑल था, ठीक है, स्टेट वाइज नहीं था, प्रोविंस वाइज नहीं था। पहले तो प्रोविंस हुआ करता था। चलिए उसके बाद हम लोग क्या देख रहे हैं, अगला कहता है लाइन कि लेजिस्लेटिव विंग जो है काउंसिल का, वो मिनी पार्लियामेंट की तरह काम करता था। लेजिस्लेटिव विंग, लेजिस्लेटिव विंग का मतलब क्या होता है, लेजिस्लेटिव मतलब लॉ मेकिंग विंग, जो कानून बना रहा है वो विंग, वो मिनी पार्लियामेंट की तरह काम करता था। पार्लियामेंट होता है जिसमें पूरे देश के सारे जगहों से जो है इलेक्टिव मेंबर्स चुन के आते हैं, वो लोग कानून बनाते हैं। लेकिन ये जो आपका लेजिस्लेटिव काउंसिल था, ये आपको लेजिस्लेटिव विंग जो था, इसमें कम ही लोग थे, लेकिन ये लोग मिलकर लॉ बना रहे थे, इसलिए इसको मिनी पार्लियामेंट बोल रहा है। और it adopted the same procedure as a British parliament. जैसे ब्रिटिश पार्लियामेंट लॉ बनाती थी उस समय में, ठीक उसी तरह से ये लोग भी, ये लेजिस्लेटिव विंग भी लॉ बना रही थी, इसलिए मिनी पार्लियामेंट बोला। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि ये है कि legislation for the first time was treated as a special function of the government requiring special machinery. अभी देखिए, इससे पहले क्या चल रहा था ना, गवर्नर ऑफ, जो गवर्नर जनरल होते थे, सब काम वो लोग अपने हिसाब से कर रहे थे। लेकिन हमने क्या देखा कि यहाँ पे नहीं, बोला कि यार अब बहुत ज़्यादा बर्डनसम हो जाता है, तो लेजिस्लेटिव फंक्शन को सेपरेट करो, एग्जीक्यूटिव फंक्शन को सेपरेट करो, ठीक है, और आप लेजिस्लेटर्स जो है, लेजिस्लेटिव विंग है, आप लोग लॉ बनाओ। छह नए मेंबर्स को इंडक्शन कर दिया गया था, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको याद रखना था। आइए नेक्स्ट पॉइंट क्या कहता है, point number two, it introduce an open competition system selection recruitment of civil servants. और ये ओपन कंपटीशन रख दिया गया, रिक्रूटमेंट होगा सिविल सर्वेंट्स का। एक था कोवेनेंटेड सिविल सर्विस, ठीक है, ये इंडियंस को भी दे दिया गया, जो कोवेनेंटेड होता था उस वो इंडियंस को भी प्रोवाइड किया गया पहली बार। तो ये पॉइंट आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखना है। अभी हमने 1833 में बता रहे थे ना हम आपको कि 1853 में आएगा, ठीक है, कि जो सिविल सर्विसेज था कोवेनेटेड, जो सीनियर वाला था, ठीक है, जिसमें ज़्यादा रुतबा ज़्यादा रिस्पेक्ट था, तो ये जो कोवेनेटेड सिविल सर्विसेज है ये आपको इंडियंस को भी दे दिया गया और एक मैकॉले कमेटी बनती है, the committee on Indian civil services appointed in 1854। ये कई बार टाइमलाइन इंपॉर्टेंट आपसे पूछ लेते हैं, तो ये टाइमलाइन की वजह से याद रखना होता है कि 1854 में मैकॉले कमेटी बनी थी। आपसे ऐसे क्वेश्चन पूछ देगा क्रोनोलॉजी में, यूपीएससी दे देगा स्टेटमेंट 1, उसमें दे देगा स्टेटमेंट 1 में लेट से के दे दिया कि board of directors and board of control it was separated, statement 1। Statement 2, statement 2 में मान लीजिए यही लिख दिया इसमें, ये जो है कि Macaulay committee was formed. Statement 3, supreme court at Calcutta was established, और पॉइंट नंबर 4 दे देगा आपको। 4 में भी कोई क्वेश्चन आपको दे देगा, मान लीजिए कि ट्रेड मोनोपोली वाज एंडेड, ठीक है। अब बोलेगा इसको क्रोनोलॉजी में लगाइए असेंडिंग ऑर्डर में, तो ईयर आपको उस हिसाब से फिर ध्यान में रखना होगा कि अच्छा रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के थ्रू सुप्रीम कोर्ट बनाया था तो उसको पहले रखेंगे, फिर देखिएगा अच्छा ट्रेड मोनोपोली कब खत्म किया गया था, अच्छा 1813 है। तो इस तरह से मतलब आपको चीज़ों को ध्यान रखना है, मतलब जब पढ़िए तो पूरा माइंड आपका सीधा एकदम किताब पे होना चाहिए। आइए point number 3, extended the company rule and allowed it to retain the possession of Indian territory और ट्रस्ट फॉर the British crown, ठीक है। बाकी it did not specify any particular period unlike the previous charters. This was a clear indication that company rule could be terminated any time the parliament like. ये देखिए क्या कह रहा है, इसने कंपनी रूल को एक्सटेंड कर दिया, ठीक है, और बोला कि ये जो इंडियन टेरिटरीज वगैरह हैं ये आप पोजीशन जो है रिटेन करके रखिएगा, लेकिन on trust for the British crown. मतलब ये इंडिकेशन था, समझ में आ गया कि भाई अब ब्रिटिश क्राउन जो है पूरी तरह से चीज़ें हथियाने वाली है, अब कंपनी के हाथ से चीज़ें जाने वाली हैं। लेकिन इसने स्पेसिफाई नहीं किया था कि कब तक ये ऐसा चलता रहेगा, ठीक है, क्योंकि पहले क्या होता था कि पहले बता दिया जाता था कि हाँ 20 साल तक एक्सटेंड किया गया है ना, तभी ना आपने देखा 1813 का एक्ट आया, फिर 33 का एक्ट आया, 53 का एक्ट आया था, लेकिन यहाँ पे स्पेसिफाई नहीं किया। क्यों नहीं किया? क्योंकि आप, आप लोग देखेंगे कि इसी के बाद जो है अभी 1858 क्राउन रूल आ जाएगा, ठीक है। आइए पॉइंट नंबर 4 देखते हैं क्या है। It introduce the for the first time local representation in Indian legislative council. हाँ, लोकल रिप्रेजेंटेशन जो है लेकर के आ गए इंडियन लेजिस्लेटिव काउंसिल, वही जो लेजिस्लेटिव विंग थी लॉ बनाने वाली, उसमें इंडियंस का भी लोकल रिप्रेजेंटेशन दे दिया गया। हमने देखा था ना कि 6 नए मेंबर इंडक्ट किए गए थे ना, तो ये 6 नए मेंबर जो इंडक्ट किए गए थे इसमें बोला गया कि 4 member were appointed by local government of Bombay, Madras, Bengal and Agra. तो इस तरह से यहाँ से लोकल रिप्रेजेंटेशन कहाँ से आया था, 1853 के एक्ट से आया था। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये हमने आज देखा कंपनी रूल एट, सेवनटीन सेवेंटी थ्री से लेकर के 1858 तक। ये पहला पार्ट हमने देख लिया, एक बार ये रिवाइज करते हैं। सबसे पहले रेगुलेटिंग एक्ट 1773 में आया। आपने देखा गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल को governor of, governor of Bengal को गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बना दिया गया, है ना। गवर्नर लॉर्ड वारेन हेस्टिंग बना गए, बनाए गए थे। उसके बाद हमने देखा कि बॉम्बे मद्रास प्रेसिडेंसी को सबॉर्डिनेट बना दिया गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल के। तीसरा में सुप्रीम कोर्ट स्टैब्लिश किया गया, हमने देखा, है ना। उसके बाद हमने देखा कि सर्वेंट को बोला गया कंपनी के कि भाई आप लोग प्राइवेट ट्रेड वगैरह नहीं करोगे, और ज़्यादा जो है स्ट्रेंथ स्ट्रेंथन कर दिया गया था ब्रिटिश गवर्नमेंट का कंट्रोल वगैरह है। फिर अमेंडिंग एक्ट आया था, तो मतलब अमेंडिंग एक्ट में हमने आपको समराइज करके बताया था कि ज़्यादा पावर दिया गया गवर्नमेंट को इसके कंपनी के ऊपर, ठीक है। फिर हमने आइए पिट्स इंडिया एक्ट में आपको बताया था कि किस तरह से कोर्ट ऑफ डायरेक्टर को अलग कर दिया गया और बोर्ड ऑफ कंट्रोल को अलग कर दिया गया कि भाई आप पॉलिटिकल अफेयर देखो, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर आप जो है वो कमर्शियल अफेयर्स वगैरह देखेंगे, ठीक है। उसके बाद आइए हम लोग आगे देख रहे थे, फिर हमने क्या देखा 86 में लॉर्ड कॉर्नवालिस को बना दिया गया। भाई दो इंपॉर्टेंट जो डिमांड रखा था, कमेंट में करके बताओ आप लोग बिना देखे हुए कि क्या डिमांड रखा था कि जिसके बाद हम गवर्नर जनरल बन जाएंगे। लॉर्ड कॉर्नवालिस ने क्या डिमांड रखा था, कमेंट करके बताओ मुझे। फिर चार्टर एक्ट आया 1793 में, ठीक, और लॉर्ड कॉर्नवालिस ही बन गए थे यहाँ पे, तो ठीक है। बाकी उसमें ट्रेड मोनोपोली वगैरह एक्सटेंड कर दिया गया था 20 साल के लिए और ज़्यादा पावर वगैरह दिया गया था। ज़्यादा कुछ खास पॉइंट है नहीं इसमें। चार्टर एक्ट 1813 में आया था, यहाँ पे इंपॉर्टेंट ये था, हमने बताया था पी वाई क्यू है, ट्रेड मोनोपोली खत्म किया इंडिया का, इंडिया में, और ट्रेड इन टी और ट्रेड विद चाइना को छोड़ दिया गया था। फिर ब्रिटिश क्राउन की सॉवरेनिटी असर्ट की गई, ठीक। क्रिश्चियन मिशनरीज वगैरह कोई बोला भाई आओ तुम लोग भी जो है थोड़ा सा आगे बढ़ावा दो क्रिश्चियनिटी को। फिर वेस्टर्न एजुकेशन वगैरह प्रमोट किया गया। फिर हमने 1833 का एक्ट देखा, governor general of Bengal को गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बनाया गया। 2023 का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, मतलब इस बार का क्वेश्चन है यूपीएससी सीएससी प्रीलिम्स का, ठीक। फिर हमने देखा कि लॉर्ड विलियम बेंटिक को बनाया गया था गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया, और governor general of Bombay Madras का लेजिस्लेटिव पावर खत्म कर दिया गया और एक्सक्लूसिवली दे दिया गया था ये गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया को। ये सब चीज़ें हमने देखी। तो कमर्शियल बॉडी जो है वो कम्प्लीटली ख़त्म करके प्योरली एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी बना दिया गया। ये भी 1833 के एक्ट के द्वारा ही लाया गया था, ये भी पी वाई क्यू है। फिर 1853 का एक्ट आया, फिर 1853 में हमने देखा कि थोड़ा और ज़्यादा पावर दिया गया और यहाँ पे इंडियंस के हाथ में भी चीज़ें दी गई। छः नए लेजिस्लेटिव काउंसिलर्स बनाए गए, जिसमें से चार जो है वो बोला गया कि अपॉइंट किए जाएंगे local government of Madras, Bombay, Bengal, Agra से। तो इस तरह से हमने हमने देखो कितनी आसानी से जो है इसको ख़त्म कर लिया पहला पार्ट हिस्टोरिकल बैकग्राउंड का। देखो इतना ज़्यादा टफ नहीं है। अब जब आप अपने से पढ़ेंगे तो ये आपको ईजी लगेगा। आप हमको कमेंट बॉक्स में करके बताओ कि आज का ये मेरा देखो पहला वीडियो है इंडियन पॉलिटी बाई लक्ष्मीकांत का, तो कमेंट करके आप बताओ कि ये वीडियो मेरा कैसा था। दो आपके लिए हम क्वेश्चन दे दे रहे हैं, ठीक है। क्वेश्चन थोड़ा सा अलग क्वेश्चन देंगे, देखते हैं किसको किस, अच्छा अभी हमने बोला भी था, चलो तो ईजी सा क्वेश्चन पूछ लेते हैं आपसे, ठीक है। कि क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन ये है आपसे कि दस्तक, ठीक है, ये जो ट्रेड परमिट था वॉज गिवन बाय होम, दस्तक किसने दिया था, ठीक है, ईस्ट इंडिया कंपनी के मेंबर्स को। और दूसरा मेरा क्वेश्चन है बैटल ऑफ बक्सर जो है 1764 में हुआ था। आप मुझे इस समय ये बताइए कि उस वक्त जो है आपको मुगल रूलर कौन था इंडिया में, ठीक है। ये आपका दो क्वेश्चन है आज के लिए, बताइए आप आ, कमेंट में, देखते हैं कि कितने लोग बता पाते हैं। आप कई बात नहीं, पढ़ के बताइए, कोशिश कीजिए, ठीक है। और आप मुझे कमेंट में बताइए आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा, चूँकि ये मेरा पहला वीडियो है हिस्टोरिकल बैकग्राउंड का। मैं उम्मीद करता हूँ कि मैं चीज़ों को आपको समझा पाया। अब जब आप पढ़ेंगे इसको तो ये बहुत आपके लिए आसान हो जाएगा और बड़े मज़े से आप याद कर पाएंगे उसको, ज़्यादा डिफिकल्टी नहीं होगी, ठीक है। तो आप लोगों से सबसे पहले तो लाइक भी करो यार। देखो मैं इस तरह का यूट्यूबर नहीं हूँ, लेकिन अब बनना पड़ेगा, तो ठीक है, लाइक करो, कमेंट भी करो कैसा लगा वीडियो, और शेयर भी करो लोगों से जो ज़रूरतमंद है। और हम लोग इसी तरह से साथ में तैयारी करेंगे एग्जामिनेशंस की और एग्जामिनेशन क्रैक भी करेंगे, ओके, ठीक है, ओके। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, नेक्स्ट हम कंपनी रूल के साथ, क्राउन रूल के साथ, ठीक है, 1858 से 1947। तब तक के लिए ओके, बाय।